Hello everyone, welcome back to my channel and I hope that you're all doing very well. So today in this video we'll be discussing all the characters of the novel Trying to Grow which is all about Fidros Kanga. तो आज की इस वीडियो में हम सिर्फ इस नॉवल के सारे कैरेक्टर्स को डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि इस पूरी नॉवल को हम अच्छे से पहले ही डिस्कस कर चुके हैं तीन पार्ट्स में और उन तीनों पार्ट्स के जो वीडियो हैं उनका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आपने अभी तक इस नॉवल को नहीं समझा है तो मेरी उन तीनों वीडियोस के थ्रू आप इस नॉवल को अच्छे से समझ सकते हैं, जिसमें हमने काफ़ी सारी डिटेल्स को देखा और बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझा। ठीक है तो आज की वीडियो में हम सिर्फ कैरेक्टर्स को डिस्कस करेंगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला हमारा मेन कैरेक्टर है ब्रिट और इसका रियल नेम है डेरियस विद्रोस कांगा और इसको ब्रिट क्यों कहा गया? क्योंकि इसकी जो बोन्स है वो ब्रिटल है, यानी बहुत ज़्यादा वीक है, फ्रजाइल है, यानी वो बहुत ईजीली ब्रेक हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक डिजीज़ से सफ़र करता है जिसके अंदर हड्डियाँ जो है वो कमज़ोर हो जाती हैं और जो इंसान है वो फिज़िकली अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर पाता, प्रॉपर वे में ग्रो नहीं कर पाता, तो इसीलिए ये हैंडीकैप है क्योंकि इसके जो दोनों पैर हैं ये बहुत ज़्यादा छोटे छोटे हैं और इसकी हाइट जो है वो बढ़ी नहीं है और ये व्हील चेयर पे चलता है, ठीक है। और इसको जो बीमारी है, इसको जो डिजीज़ है उसका नाम है ऑस्टियोजेनेसिस परफेक्टा, ठीक है। इसका मतलब है कि ये एक ऐसी तरीके की बीमारी है जो कि बच्चा अपने पेरेंट्स से या फिर ग्रैंड पेरेंट्स से, अपनी फैमिली में ही किसी से भी इनहेरिट करता है और ये उसके साथ जन्म से ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो ब्रिट है इसका नाम ब्रिट इसलिए रखा गया क्योंकि इसके ब्रिटल बोन्स है। ब्रिटल का शॉर्ट करके ब्रिट कर दिया और अब से इसका नाम ब्रिट ही है। पूरी नॉवल में इसको हम ब्रिट से ही जानेंगे। Brit is a boy who would never go taller than four feet, यानी इसकी जो हाइट है ये फोर फीट से ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, ठीक है, क्योंकि देखो किसी न किसी तरीके से ये डिजीज़ जो है ये पूरी बॉडी असर करता है। And he finds his way into the world of sexuality and adulthood, क्योंकि देखो ये हैंडीकैप है, ये क्रिपल है, ये विकलांग है, तो ये कुछ और नहीं कर सकता, तो इसीलिए ये इन्हीं सारी चीज़ों में अपना इंटरेस्ट जो है, रुचि जो है वो दिखाता है, सेक्सुअलिटी एंड एडल्टहुड। और अगर हम नॉवल को डिटेल में पढ़ेंगे तो हम जानेंगे कि ये एक सेक्स मैनिएक भी बन जाता है अपने मिड टीन्स में। और जब इसके स्कूल के एग्ज़ाम्स ख़त्म हो जाते हैं, he spends his time lusting over Tina and Ruby. Tina जो है इसकी कज़न है और रूबी इसकी चाइल्डहुड फ्रेंड है या फिर नॉर्मल फ्रेंड है, ठीक है। ये चीज़ पूरी नॉवल में कहीं भी मेंशन नहीं की गई कि इसका क्या रिश्ता है रूबी के साथ, लेकिन ये शायद इसकी फ्रेंड है, ठीक है। तो इसका पूरा टाइम इसी में जाता है। सेक्स मैनिएक का मतलब होता है कोई ऐसा इंसान जो इन सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो, ठीक है, उसको ये चीज़ चाहिए ही चाहिए, एक तरीके से वो पागल हो जाता है, ऑब्सेस्ड हो जाता है और उसकी नीड जो है वो एक्सेसिव हो जाती है, ठीक है। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट कैरेक्टर है सैम, जो कि ब्रिट के फादर हैं और ये नहीं चाहते कि ब्रिट जो है वो इंडिपेंडेंट बने या फिर खुद से कुछ भी काम करे, क्योंकि देखो वो उनका बेटा है तो वो चाहते हैं कि उसको फ़िज़िकल पेन ना हो, वो कोई भी फ़िज़िकल एक्टिविटी खुद से ना करे, खुद से उठ के ना जाए, कुछ भी खुद से ना करे, ताकि उसे दर्द ना हो। तो इसलिए वो चाहते हैं कि जो ब्रिट है ये उनकी पूरी फैमिली पे डिपेंड रहे, अपनी मदर पे डिपेंड रहे, फादर पे डिपेंड रहे, अपनी सिस्टर पे डिपेंड रहे। उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा सेरा, जो कि ब्रिट की मदर है। उसके बाद है डॉली, जो कि ब्रिट की बड़ी बहन है। बड़ी बहन के साथ साथ हम कह सकते हैं वो उसकी क्लोज फ्रेंड है, क्योंकि वो हमेशा उसके साथ रहती है, उसको डेली बेसिस पे तैयार करती है। अगर घर पे पेरेंट्स ना हो तो वो उसका ध्यान रखती है। और डॉली जो है इसने कई बार अपने प्लान्स को कैंसिल किया है सिर्फ ब्रिट की वजह से, इसके साथ रुकने के लिए। फिर है टीना, जो कि ब्रिट की कज़न है और इसको हियरिंग इम्पेयरमेंट है, यानी ये डेफ है, और ये दोनों भी क्लोज फ्रेंड्स ही हैं और ये दोनों साइन लैंग्वेज में बात करते हैं, क्योंकि टीना जो है वो सुन नहीं सकती। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा टीना की मदर जीरो, और ये जो है ये ब्रिट की आंट भी है। फिर है मैडम मैनिक्शा, जो कि ब्रिट की ट्यूटर है, उसको वो घर पे पढ़ाने आती है, ठीक है। फिर है रूबी, जो कि ब्रिट की फ्रेंड है। फिर है साइरस, इसका बहुत ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट रोल है इस पूरी नॉवल में, ये एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है साइरस, जो कि ब्रिट का क्लोज फ्रेंड भी बनता है। क्योंकि देखो अगर कोई भी हैंडीकैप होता है तो हम उसको अलग नज़रिए से देखते हैं, लेकिन इसका एटीट्यूड बिल्कुल भी ऐसा नहीं था, ये उसका बहुत अच्छा फ्रेंड बन जाता है, उसको बाहर घुमाने लेके जाता है। फिर है एमी, जो कि पहले साइरस की गर्लफ्रेंड होती है और बाद में ब्रिट की गर्लफ्रेंड बन जाती है, लेकिन एंड में इनका ब्रेकअप हो जाता है और ये दोनों अलग हो जाते हैं। फिर है एस्मेरो, जो कि ब्रिट का हेल्पर होता है और ये ही बाद में पीने के बाद ब्रिट के ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन कैसे ना कैसे करके जो ब्रिट है वो बच जाता है। फिर है जार थॉस्ट, और इसको शॉर्ट में इस नॉवल में जेरी भी बोला गया है, और इसकी मुलाकात ब्रिट से होती है एक बुक स्टोर पे, और यहाँ पे पहली बार में ही इनकी दोस्ती जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। ये दोनों काफ़ी सारी बातें करते हैं, ठीक है। फिर है डिफार्ज, जो कि ब्रिट के पड़ोस में रहती है, ब्रिट की नेबर है, और जो साइरस है ये डिफार्ज के कज़न का बेटा है, ठीक है। फिर है राटी, जो कि ज़ारथॉस्ट यानी जेरी की मदर है, और ये ब्रिट से मिलती है। ब्रिट को एक बुक भी देती है जिसका नाम होता है हाउसमैन्स लास्ट पोएम्स, और ये ब्रिट को जब देखती है तो उसको एड्रेस करती है एज अ फेमस राइटर, क्योंकि जब ब्रिट ने अपनी पहली शॉर्ट स्टोरी लिखी थी तो वो बुक बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी और उसके लिए इसको प्राइज़ भी मिला था। और यही वाली बुक जो है ये ज़ारथॉस्ट की मदर यानी राटी ने भी पढ़ी थी और एमी ने भी इसकी ये वाली बुक पढ़ी थी, और ये दोनों इसको प्रेज करते हैं इसकी बुक के लिए, इसकी राइटिंग्स के लिए। तो ये सारे हमारे कैरेक्टर्स हैं इस नॉवल के, मेजर कैरेक्टर भी हैं और माइनर कैरेक्टर्स भी हैं। और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सारे कैरेक्टर्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। And if so, then please let me know in the comment box if you like this video and share it with your friends as well so that they can get help from it. And don't forget to subscribe my channel. Until we meet in the next video, keep learning.